नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube channel Ayurveda and Yoga में हार्दिक स्वागत है। आज हम उच्च रक्तचाप यानी highbp में किए जाने वाले आसन करेंगे। इसमें हमारा सबसे पहले है Virbhadra Asana. आप समस्थिति में खड़े हो जाएं। दोनों पैरों के बीच में तीन से साढ़े तीन फीट का अंतर रखें। दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाते हुए ज़मीन के समानांतर ले आएं। दोनों हाथों की हथेलियों को सिर के ऊपर ले जाकर आपस में जोड़ लें। दाएं पैर को 90 डिग्री के कोण पर घुमाएं। इसके बाद बाएं पैर के पंजे को 45 डिग्री पर घुमाएं। पैरों को स्थिर रखें। शरीर को दाएं पैर की तरफ घुमाएं। दाएं पैर के घुटने को मोड़ते हुए 90 डिग्री का कोण बनाएं। दाईं टांग को फर्श के समानांतर ले आएं। बायां पैर एकदम सीधा रहेगा। सिर को पीछे की ओर झुकाएं और ऊपर की तरफ देखें। इस स्थिति में आप 30 से 60 सेकंड तक बने रहें। अब पुरानी स्थिति में वापस आ जाएं। ये सारी प्रक्रिया अब आप दूसरे पैर से करें। ये था हमारा Virbhadra Asana. आप समस्थिति में आ जाएं। नेक्स्ट है हमारा Bhadra Asana. आप दंडासन में आ जाएं। इस स्थिति में आप धीरे से अपनी सांस छोड़ते हुए पैरों के तलवों को आपस में जोड़ें। अब अपने हाथों को अपने पैरों पर कसें। धीरे धीरे अपने दोनों पैरों की एड़ियों को जितना संभव हो मूलाधार यानी शरीर के पास लेकर आएं। ऐसा करते हुए आपकी टांगें ज़मीन को स्पर्श करनी चाहिए। यदि ना कर रही हों तो तकिए का सहारा लें। Bhadra Asana एक विराम आसन है। इस आसन में आंखें बंद करके आराम से सांस लें वो छोड़ें। Bhadra Asana शरीर को सुदृढ़ करता है, वो मन को स्थिर करता है। कुछ समय तक इस स्थिति में स्थिर रहने के बाद अपन, आप अपनी आंखें खोलें। अब धीरे-धीरे सांस अंदर लेते हुए पैरों को सामने की तरफ फैलाते हुए आराम से दंडासन में कुछ समय तक बैठें। यह आसन शरीर को स्वस्थ बनाता है। नेक्स्ट है हमारा Swastika Asana. आप दंडासन में बैठें, पैरों के बीच थोड़ा सा अंतर बनाएं। अब बाएं पैर को घुटने से मोड़ें। बाएं पैर का तलवा दाईं टांग के अंदर की ओर रखें। दाएं पैर को घुटने से मोड़ें और दाएं पैर को बाईं टांग व बाएं पैर की पिंडली के बीच रखें। दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखें। रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी हो, सांसों की गति सामान्य हो। इस स्थिति में पाँच से दस मिनट तक आप सुविधा अनुसार बैठें।
पुनः आप समस्थिति में आ जाएं। नेक्स्ट है हमारा Shavasana. आराम से पीठ के बल लेट जाएं। अपने मन को शांत रखें। सभी विचारों व चिंताओं को कुछ देर के लिए अपने शरीर से दूर कर दें। अपने पैरों को, कमर को, कंधों को, हाथों को, वो पूरे शरीर को ढीला रिलैक्स छोड़ दें। आराम से लेटे रहें। गहरा सांस अंदर भरें, वो बाहर छोड़ दें। एक और गहरा सांस अंदर भरें, मन को शांत रखें, सांस बाहर छोड़ें। पूरा ध्यान अपनी सांसों पर लेकर आएं। सांसों की प्राकृतिक गति पर अपना ध्यान दें। अपने शरीर का कोई हिस्सा स्टिफ या जकड़ा हो तो उसे ढीला छोड़ दें। अपना पूरा ध्यान सांसों पर ही रखें। इस स्थिति में आप एक से दो मिनट तक रुकें व धीरे धीरे वापिस बैठ जाएं। ये थे हमारे उच्च रक्तचाप यानी highbp में किए जाने वाले आसन। धन्यवाद।